हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक नई रेसिपी, ब्रेड रोल। ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है ये। चलिए देखते हैं इसके लिए क्या लगता है। ये है दो बड़े उबले हुए आलू जिसको मैंने मैश कर लिया है। ये है एक अनियन और ये है आधा कप धनिया और ये फोर टू फाइव चिली जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। हाफ़ टेबल स्पून जिंजर, इसमें जाएगा half tablespoon salt, half tablespoon black pepper, half tablespoon white pepper, half tablespoon oregano और हाफ़ टेबल स्पून ब्लैक सॉल्ट जाएगा इसमें और हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर जाएगा। तमाम तमाम इंग्रेडिएंट्स को हम मिला देंगे। और ऑर्गेनो जो है इसमें ऑप्शनल है, चाहे तो आप स्किप भी कर लीजिए। अब हम क्या करेंगे, ब्रेड के चारे कॉर्नर्स को जो है हम निकाल देंगे। चारे साइडों को हम निकाल देंगे, चारों कॉर्नर्स को। ये इस तरीके से सारे कॉर्नर्स निकाल लेने हैं हमें। अब इसे पानी में डिप करके जो है सारा इसका एक्स्ट्रा वाटर निकाल लेना है। और जो आलू की फिलिंग है उसे आलू की फिलिंग को ब्रेड पर लगाकर जो है हमें दोनों हाथ से इसको एक रोल का शेप दे देना है। और चारों तरफ से जो है इसको अच्छा प्रेस करते हुए सारे रोल्स बना लेने हैं हमें। और एक पैन में हमने ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया है और सारे रोल्स हमने इसमें डाल दिए हैं। और जब ये गोल्डन ब्राउन हो तभी हमें इसे पलटना है और हाई फ्लेम ही रखना है। लो फ्लेम रखने से इसमें तेल एब्जॉर्ब हो जाएगा और सारा प्रोसीजर जो है हमें हाई फ्लेम पर ही रखना है। और ये देख सकते हो आप कि हल्का इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसको पलटेंगे और अलट पलट कर हम इसे हाई फ्लेम पर ही सेकेंगे। हाई फ्लेम पर फ्राई करने से जो है ये बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं। और आप देख सकते हो ये इसका कलर हल्का हल्का जो है चेंज हो रहा है। और इसी तरीके इस तरीके का हमें टेक्सचर चाहिए और कलर भी। अब हमारा दूसरा बैच फ्राई कर लेंगे।
और फ़ौरन जब हम रोल्स को फ्राई करेंगे तो फ़ौरन हमें इसे पलटना नहीं है। जब तक ये थोड़ा सा हार्ड ना हो जाए, कलर चेंज ना कर ले, तब तक इसे पलटना नहीं है। और आप देख सकते हो ये इसका कलर चेंज हो गया है और हमने इसे पलट दिया है। अब लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक जो है हमें इसे फ्राई कर लेना है। और ये परफेक्ट कलर है और सारा प्रोसीजर हमें हाई फ्लेम पर ही करना है। ये देख सकते हो आप बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं। आप भी एक बार ट्राई कीजिए। अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ इसको। ये देखिए, ये अंदर से कितने सॉफ्ट बने हैं, खाने में ही उतने मज़ेदार हैं। आप भी ट्राई कीजिए। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.